हम लाएंगे 400 पार और संविधान बदल देंगे। भाजपा के एक सांसद के जो ये बयान आया है उसमें साफ तौर पर दिख रहा है कि अगर हम 400 पार लाएंगे तो संविधान बदल देंगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं Janhit Awaz। मेरठ के लोकसभा सीट के सांसद अरुण गोविल का एक बयान आया है कि वो कह रहे हैं कि हम 400 पार लाएंगे तो संविधान बदल देंगे। देखिए किस तरीके से जो राम का किरदार निभाने वाले ये अरुण गोविल हैं, किस तरीके से बोल रहे हैं संविधान बदल देंगे। और इस पे लोग जो है कमेंट करके सीधे तौर पर उनको टारगेट करते हुए बोल रहे हैं जिन्होंने संविधान ही नहीं पढ़ा वो क्या जाने संविधान का महत्व। जिन बाबा साहेब ने हमें संविधान से जीना सिखाया है, जातिवाद खत्म करना सिखाया, उन्हीं बाबा साहेब को, उन्हीं बाबा साहेब के लिए संविधान को ये बदलने की कोशिश कर रहे हैं। हम अब हाल ही में आप, आपको बता दें कि एक वाल्मीकि समाज में वो एक खाना खाने जाते हैं और वहाँ का खाना नहीं खाते हैं। मतलब सोचिए, वाल्मीकि समाज के वो अपना खाना खाने जाते हैं लेकिन खाना नहीं खाते। किस तरीके की जातिवाद की मानसिकता के ये लोग हैं कि खाना नहीं खाते हैं वाल्मीकि समाज से आते हुए। इसी पे लोग जो हैं प्रतिक्रियाएं देते हुए लिख रहे हैं, हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। समाजवादी प्रहारी लिखते हैं कि यहाँ अभिनय नहीं चलेगा, सीरियल वाले राम जी दलित भाई के घर कम से कम एक निवाला तो खाइए। मतलब आप सोचिए कि जातिवाद की मानसिकता का ये जो अरुण गोविल है जो भाजपा की पार्टी में शामिल हो गए हैं, भाजपा की पार्टी से आते हैं, मतलब सोचिए संविधान बदलने की बात करते हैं और जब वाल्मीकि समाज में जाते हैं जातिवाद की मानसिकता से ये जो प्रेरित हो चुके हैं वहाँ पे खाना भी नहीं खाते हैं। उसके बाद जो है इस पर सदफ आफरीन लिखती हैं कि संविधान के सिद्धांतों का मूल्य ये टीवी का कलाकार क्या जाने, ये कोई स्कूल की किताब नहीं है जो कुछ सालों में बदल दिया जाए, जो संविधान को पढ़ा हो वही उसका मूल्य जानता है। बोलता हिंदुस्तान इस पर लिखता है कि देश के पिचासी प्रतिशत दलित पिछड़े हो जाएं, सावधान, बीजेपी संविधान खत्म करेगी। संजय सिंह इस पे बोलता हिंदुस्तान ने पोस्ट करा है कि संजय सिंह लिख रहे हैं कि सावधान हो जाइए, बीजेपी संविधान खत्म करेगी, ये अब साफ है। और उसके बाद जो है बोलते हिंदुस्तान ने एक और पोस्ट करा है कि बीजेपी को 400 सीट लाना है तो पाकिस्तान में जीतना होगा, हिंदुस्तान में ये नहीं होगा। सीएम रेवंत रेड्डी इस पे बयान देते हुए कहते हैं कि 400 400 सीट जो लाएंगे उसके बाद संविधान बदल देंगे। तमाम जो है भाजपा के जो उम्मीदवार हैं, भाजपा की पार्टी में जो नेता हैं वो बार बार यही कह रहे हैं। लेकिन उसके बाद जो है जो narendra modi जी हैं वो कह रहे हैं कि हमने बाबा साहेब के सपनों का भारत बनाया है। बाबा साहेब के सपनों का भारत क्या यही है जहाँ पे लोगों को बोलने तक की आज़ादी नहीं दी जाती है, महिलाओं के साथ इस तरीके की घटना सामने आती है, उन्हीं के पार्टी के लोग जो उन्हीं के IT cell के लोग जो है महिला के साथ रेप कर देते हैं। और उसके बाद जो है दलितों का ऐसा हाल है कि दलितों को अभी भी जो है पेशाब करने की घटना हम आपको बताएं कि और एक बच्चे को जो अगर एक केला खा लेता तो उसको पीट दिया जाता है। इस तरह की घटना जो है भाजपा जो सत्ता पे बैठी है उनके राज में ये सब घटना होती है। मतलब जो है दलितों के साथ ऐसा व्यवहार करते हुए नजर आते हैं, महिलाओं के साथ जो है महिलाएं सुरक्षित नहीं है, किसान जो है वो अभी तक जो है सड़कों पे बैठे हुए हैं, एमएसपी मांग रहे हैं। और उसके बाद अगर युवाओं की बात करी जाए जहाँ पे 2 करोड़ नौकरी की बात करते हैं, मोदी सरकार, मोदी दो करोड़ नौकरी की बात करते हैं, वो भी यहाँ पे नहीं, कि युवा अभी तक बेरोजगार है, साथ ही साथ वो अपनी नौकरियां मांग रहा है। और जहां मोदी जी कहते हैं कि पकौड़ा तलिए, तो युवा का यही सवाल है, क्या हाथ में डिग्री लेके पकौड़ा तलें, क्या डिग्री का कोई महत्व नहीं है? एक और खबर हम आपको बता दें कि टीवी नाइन लिखता है कि rahul gandhi का हेलीकॉप्टर जैसे ही उतरा, पहुंच गई चुनाव आयोग की जांच टीम, फिर चला तलाशी अभियान। rahul gandhi के हेलीकॉप्टर के तमिलनाडु में चुनाव आयोग के अधिकारियों ने जांच की। चुनावों के दौरान हेलीकॉप्टर की जांच कोई नई बात नहीं, आयोग ऐसा अक्सर करता रहता है। ऐसे पहले टीएमसी नेता अभिषेक बनर्जी के मामले में भी हुआ था। लेकिन सवाल यही है, क्या rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की जैसे ही जांच करी जाती है, क्या मोदी और अमित शाह के हेलीकॉप्टर की जांच नहीं होनी चाहिए? इस पर तमाम लोग जो है प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं, लिख भी रहे हैं कि अगर rahul gandhi के हेलीकॉप्टर के अगर प्रचार प्रसार करने जाते हैं उनकी जाँच हो सकती है, क्या जो narendra modi जी है उनके हेलीकॉप्टर की जांच नहीं हो सकती है? न्यूज़ 18 लिखता है कि लोकसभा चुनाव 2024 rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की ली गई तलाशी, चुनाव आयोग के अधिकारियों ने किया चेक। आर्टिकल 19 इस पर लिखता है कि चुनाव आयोग ने पीएम मोदी के हेलीकॉप्टर की जांच करने की हिम्मत जुटा ली है। लेवल प्लेइंग फील्ड तो यही हुआ कि rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की औचक जांच हो रही है तो narendra modi के हेलीकॉप्टर की भी जांच हो सकती है। मतलब क्या अगर rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की जांच हो रही है, क्या चुनाव आयोग तो प्रधानमंत्री narendra modi और अमित शाह उनके हेलीकॉप्टर की जांच नहीं होनी चाहिए? तमिलनाडु के नीलगिरी में rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की तलाशी चुनाव आयोग के अधिकारियों ने बताई। तमिलनाडु के नीलगिरी में जब वो पहुंचते हैं तो उनके हेलीकॉप्टर की जांच होती है, जो rahul gandhi के हेलीकॉप्टर है उसकी जांच होती है। उसके बाद तमाम लोग जो ये बोल रहे हैं कि क्या मोदी और अमित शाह के हेलीकॉप्टर की जांच नहीं होनी चाहिए। और अगर बात करें दोबारा अरुण, अ, अरुण गोविल की, जिन्होंने कहा था कि हमें 400 पार दीजिए तो हम संविधान बदल देंगे, तो इस पर ध्रुव राठी जो है पोस्ट करके लिखते हैं एक्स पर कि भाजपा के रोल मॉडल हैं सावरकर और गोलवलकर, जिन्हें जातिवाद मनुस्मृति पसंद थी। बाबा साहेब अंबेडकर ने मनुस्मृति जला दी और देश को ऐसा संविधान दिया जिसमें बराबरी, न्याय, आज़ादी और बंधुत्व के मूल्य हैं। इस संविधान को हम किसी कीमत पर खत्म नहीं होने देंगे। भारतीय संविधान जिंदाबाद, जय भीम। अगर हम आपको बताएं, बात करें 14 अप्रैल की, जिस तरीके से 14 अप्रैल को बाबा साहेब की जयंती थी, उनका जन्मदिवस था, तो वहां पर टीवी अखबार ने ये खबरें दी। टीवी अखबार पे जो है, अ, जो भाजपा का मैनिफेस्टो चलता रहा पूरे दिन, तो क्या ये साजिश थी? क्या 14 अप्रैल ही क्यों चुना? कि 14 अप्रैल के अलावा भी कोई और दिन भी चुन सकते थे अपना मैनिफेस्टो दिखाने के लिए। मतलब सोचे किस तरीके से जहां narendra modi जी बात करते हैं कि हमने बाबा साहेब के सपनों का भारत बना दिया है, अगर बाबा साहेब खुद भी आ जाते तो संविधान नहीं बदल पाएगा, लेकिन उसके बाद भी 14 अप्रैल का दिन चुनते हैं अपना मैनिफेस्टो दिखाने के लिए। इसी पर जो है rahul gandhi एक्स पे पोस्ट करते लिखते हैं कि भाजपा के मैनिफेस्टो और narendra modi के भाषण से दो शब्द गायब हैं, महंगाई और बेरोजगारी। लोगों के जीवन से जुड़े सबसे अहम मुद्दों पर भाजपा चर्चा तक नहीं करना चाहती। india का प्लान बिल्कुल स्पष्ट है, 30 लाख पदों पर भर्ती और हर शिक्षित युवा को एक लाख की पक्की नौकरी। इस बार युवा मोदी के झांसे में नहीं आने वाला है, अब वो कांग्रेस का हाथ मजबूत कर देश में रोजगार क्रांति लाएगा। इस तरीके से पहले narendra modi ने बोला था कि हम घर देंगे, पक्के मकान देंगे और दो करोड़ रोजगार के जो वादे करे थे, इस बार दोबारा जो है उन्होंने दोबारा मैनिफेस्टो में कहा है कि तीस लाख जो पद हैं उनमें हम भर्ती करेंगे, हर शिक्षित युवा को एक लाख पक्की नौकरी। इस बार दोबारा जो है जुमला देने की कोशिश देखिए किस तरीके से की जा रही है। लोकसभा चुनाव से पहले जो है दोबारा ये सब चीज़ें हो रही है, लेकिन देखना है क्या दोबारा जो है इस तरीके की चीज़ें जो बोली जा रही हैं दोबारा क्या ये पूरी हो पाएंगी। अगर narendra modi दोबारा सत्ता में आ जाते हैं, चार सौ पार का नारा देते हैं, उसके बाद अगर ये सब चीज़ें देखने को मिल रही है क्या पूरी होंगी। लेकिन rahul gandhi टारगेट करके बोल रहे हैं कि इस बार जो है मोदी के झांसे में नहीं आने वाले, अब वो कांग्रेस का हाथ मजबूत कर देश में रोजगार क्रांति लाएंगे, क्योंकि युवा अब जाग चुका है, जनता अब जाग चुकी है। जहां जगह जगह आपने देखा होगा प्रचार प्रसार करने जाते हैं वहां पे भाजपा के नेताओं को भगा दिया जाता है और कुर्सियां तक फेंकी जाती हैं, चप्पलें तक फेंकी जाती हैं। जो जनता में कितना आक्रोश देखने को मिल रहा है, क्योंकि जनता ने जितना विश्वास जताया था दस साल में उन्होंने कुछ नहीं मिला है, जुमले के अलावा उन्हें कुछ नहीं मिला। दोबारा जो है तीस लाख पदों पर हर शिक्षित युवा और एक लाख जो है पक्की नौकरी की जो बात करिए, इस बार जुमले में नहीं आने वाला है। दोबारा जो है अब देखते हैं क्या होता है कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से पहले rahul gandhi जिस तरीके से अपनी गारंटियां लेके आए हैं उसमें साफ साफ तौर पर दिख रहा है कि शायद कहीं ना कहीं एक युवा में, महिलाओं में दोबारा जो है शायद भरोसा जताया जा सकता है rahul gandhi की चीज़ों पर, rahul gandhi के मैनिफेस्टो पर। लेकिन जो अगर बात करें बीजेपी की तो उसमें जो है भरोसा जताना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि दस साल जो दे दी है उन्होंने, दस साल में जिस तरीके की उन्होंने भारत को विकास की जगह लोग कह रहे हैं विनाश कर दिया है। विकास की बात करते हैं सैंतालीस तक विकसित भारत राष्ट्र बनाने की बात करते हैं। अब लगता है जनता इस बार मौका नहीं, जनता इस बार जो है सरकार बदलने के मूड में दिख रही है, rahul gandhi पे ज़्यादा भरोसा दिखा रही है। india वर्सेस india आपको देखने को मिल रहा होगा किस तरीके से चल रहा है। लेकिन अब देखना ही है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में चार जून को जो रिजल्ट आएगा उसके बाद देखने को क्या मिलता है। बाकी इस पूरी वीडियो पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।